हेलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपका भी फॉन पे में बैंक अकाउंट लिंक नहीं हो रहा आपको प्रॉल्म आ रही है तो आप अपनी इस प्रॉल्म को कैसे सॉल्व कर सकते हैं यही सब के इस वीडियो में आपको बताऊंगा चलिए विडियो को शुरू करते हैं, और यह देखे, यह मैंने फॉन पे को खोल रखा है, और यहाँ पर यह मैं अपना bank account add करूँगा, और यह मेरा hdfc bank है, और मेरे को sim choose करने का option आया है, मैं अपना bank register sim choose करके, यह continue पर click करूँगा, तो यह देखे, यह मेरा sending SMS, यह ऐसे ही घुमता रहेगा, और यहाँ पर मेरा bank account link नहीं होगा, यह कितनी देर ऐसे ही घुमता रहेगा, sending SMS, sending SMS, और मेरे को error आ जाएगा, unable to perceived, या sorry it's taking this long, और मेरा bank account phone pay में link नहीं होगा, इस problem को आप कैसे solve कर सकते हैं, यही सब कुछ इस वीडि steps बताऊंगा, वो steps आप follow कर लीजिए, आपकी यह problem solve हो जाएगी, आपका bank register, mail number वाला SIM activate होना चाहिए, उस पर recharge होना चाहिए, और जो भी उसमें recharge हो, उसमें आपको outgoing messaging की सुविधा मिली हुई होनी चाहिए, क्योंकि जब भी हम phone pay में अपना bank account add करते हैं, तो हमारे उस SIM से register, mail number पर जो recharge हो, उसमें आपको messaging की सेवा मिली हुई होनी चाहिए, और आपका bank register, mail number वाला SIM आपके इस mobile में भी होना चाहिए, जिस mobile में आप phone pay को use करना चाहिए, और जब भी आप phone pay में अपना bank account link करते हैं, आपको SIM चूज करने का option आता है, आप अपना bank register, mail number वाला SIM ही यह पर choose कीजिए, और उसके बाद continue पर click कीजिए, और आपके bank register, mail number वाले SIM में, balance भी minus में नहीं होना चाहिए, उसमें कुछ एक दो रपी बैलनस भी होना चाहिए, और आपको outgoing messaging की सुविधा भी मिली हुई होनी चाहिए, और किसी किसी को यह इस setting के कारण भी problem आयती है, किसी कि इसी mobile में यह setting होती है, यह setting भी आप देख लिजिए, अगर आपके mobile में है यह, तो इस setting के कारण भी problem आयती है, यहाँ पर एक security app होता है mobile में, यह दिखे, यह security app, आप इस security app पर click कर दिजिए, आपको agree और disagree, दो option आएंगे, आप agree पर click कर देना, उसके बाद भी आप करके द setting का icon है, यह देखे, उपर, यह मैं आपको दिखा भी देता हूँ, यह उपर एक setting का icon है, आप इस setting के icon पर आप click कर दिजिए, यह देखे, यह उपर, यह setting के icon पर आप click कर दिजिए, और यहाँ पर नीचे आपको एक option मिलेगा, withdrawal of consent, आपके mobile में यह option on होना चाहिए, और उसके बाद भी आप करके देख सकते हैं, अगर आपकी यह problem solve हो जाए, और अगर आपकी problem इससे भी solve नहीं हो रही, तो आप अपने mobile में, play store से एक app को download कर लिजे, message app, यह देखे, message app, और आप कोई भी message app को download कर सकते हैं, और इसको download करने के बाद भी आपको एक setting करनी होगी, वो भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि क्या setting करनी है, और जैसे ही आप message app को open करेंगे, यह देखे, यह मैं दिखा देता हूँ आपको, और जैसे ही आप message app को open करेंगे, आप इसको set as default app कर दिजे, और यहाँ पर यह देखे, यह ok कर दिजे, यह ok और इसको set as default app, और यहां पर जो आपने डाउनलोड किया है यह देखिए यह इस पर आप क्लिक किजिए और इसको डिफॉल्ट में कर दीजिए और इसके बाद भी आप करके देख सकते हैं और नहीं तो आप यह सेटिंग भी देख लिजिए आपके मॉबाइल में एक SMS सेंटर नमबर होता है यह देखिए यह सेटिंग भी आप अपने मॊबाइल में चेक कर रहेना और इसको भी आप सही कर लेना यहाँ पर इस option को भी आप on करके रखना अगर आपके mobile में यह setting है और सबसे बड़ी problem आती है मैंने देखा है SMS center number के कारण अगर आपके mobile में यह SMS center number सही से obtained नहीं है तो भी आपको phone pay में अपना bank account link करने में problem आएगी और यह SMS center number क्या है SMSC number क्या है इसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखा है उसे वीडियो का link में आपको description में देदूँगा वो वीडियो देखकर आप अपने mobile में SMS center number को सही से update कर लिजिए उसके बाद आप phone pay का clear data कर दिजिए या phone pay को delete करके दबारा से install करके फिर कीजिए आपको problem नहीं आएगी आपका bank account phone pay में link हो जाएगा इस तरह से आप अपनी problem को solve कर सकते हैं अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर दिजिए शेर कर दिजिए और मेरे चैनल को भी subscribe कर दिजिए